भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी चार धाम राजमार्क विकास पर योजना का आज शुभारंब करेंगे उत्तरा खंड राज्य के हिम शिकरों में बसे चार धाम केदार नाथ बदरी नाथ गंगोत्री यमुनोत्री के मारगों ने भूस खलन सिंकिंग जून अंधि मोड आदी दुरघटना मैं सैकणों स्थलों के कई आघातों से गुजरते हुए पक डंडियों से सड़कों तक का सफर तै किया है प्रत्य एक वर्ष लाखों की संख्या में तीर्थ यात्री और देशी विदेशी परिटक चार धाम एवं सिखों के पवित्र तीर्थ थल हेमकुंड साहिब फूलूं की घाटी और ओली में एडवेंचर खेलूं के लिए उत्तरा खंड की यात्रा करती है इस यात्रा में उन्हें तमाम मुश्किलूं का सामना करना पड़ता है बारिश के मौसम में ये यात्राए और दुर्गम एवं दुशकर हो जाती है सभी मौसम में ये यात्रा सुरक्षित एवं सुगम बनाने के लिए केंद्रिय परिवहन मंत्री श्री नितिन गड़करी जी के नितरित्व में परिवहन मंत्राले ने 12,000 करोड रुपए लागत की चार धाम राजमार्ग विकास पर योजना बनाई है 900 किलोमेटर लंबे टू लेन पेवड शोल्डर की साथ नैशनल हाईवे विकास को गहन सर्वेक्षन और अध्यन के बाद साथ पैकेजेस के माध्यम से आकार दिया है जिसकी शुरुवात रिशिकेश से होगी रिशिकेश से रुद्र प्रयाग 140 किलोमीटर एनच 58 का विकास लागत 2166 करोड रुपए रुद्र प्रयाग से माना बदरीनाथ 160 किलोमीटर NH 58 का विकास, लागत 1542 करोड रुपई रुद्र प्रयाग से गौरीकुंड केदारनाथ 76 किलोमीटर NH 109 का विकास, लागत 1106 करोड रुपई रिशिकेश से धारासू 144 किलोमीटर NH 94 का विकास, खर्च 1627 दश्मलव 50 करोड रुपई धारासू से यमुनोत्री 95 किलोमीटर NH 94 का विकास, लागत 1920 करोड रुपई धारासू से गंगोत्री 124 किलोमीटर NH 108 का विकास, लागत 2089 करोड रुपई तनकपुर से पिथोरागड 148 किलोमीटर नैशनल हाईवे 125 का विकास, खर्च 1557 करोड रुपई इन मारगों पर कुल 132 पुलों की श्रंखला बनेगी, जिसमें 25 हाई फ्लड लेवल ब्रिज और 107 मैनर ब्रिज शामिल है तेरा बाई पास कई शहरों को जाम फ्री बना देंगे चार धाम क्षेत्र की नदियां और हिम गिरी का पानी सडकों की बरबादी में एहम भूमिका निभाते हैं जगह जगह रिवर प्रोटेक्शन वॉल 3889 कलवर्ट राज मारगों की सुरक्षा का हल बनेंगे पागल नाला लांबागड जैसे 38 लैंडस्लाइड स्पॉट पर स्टील जाली सॉयल नेलिंग गैवियन वॉल स्क्वाइर मैस वेजिटेशन जियो सिंथिटिक ट्रीटमेंट की आधुनिक तक्नीक का उप्योग होगा देव प्रयाग जैसे तीन सिंकिंग जोन का ट्रीटमेंट भूस खलन से सड़कों को सुरक्षित करेगी चार वायडक्ट का निर्मान होगा जिसमें मरीन पॉइंट रिवर वायडक्ट तथा सोन गंगा अलकनंदा नदी के पानी से सोन गंगा की 775 मीटर लंबी माउंटेंट वायडक्ट राजमार्ग को 25 मीटर उंचा पहुचा देगी दो महत्वपून टनल भी विक्सित होंगी 5 किलोमीटर सिल्क यारा बैंड टनल 25.5 किलोमीटर अंतर को कम कर देगी और परियावरन अनुकूल बना देगी जगह जगह इमजेंसी ले बेज विक्सित होंगी जो परिशानी भरी यात्रा को आनंद मई बनाएंगी चार धाम यात्रा सभी मौसम में सुगम एवं आनंद मई बनाने के लिए 18 रोट साइड एमिनिटीज, 145 बस बेज भी विक्सित होंगी नौ ट्रक बेज क्षेत्र के व्यवसाई उन्नती में एहम भूमी का निभाएंगी वर्श 2020 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने का लक्ष है भूमी अधिग्रहन और प्रभावित लोगों का पुनरवास भी इस प्रोजेक्ट का हिस्सा है प्रोजेक्ट की उपलब्धियों में शामिल है एक्सिडेंट स्पोट एवं दुरघटनाओं के आंकड़ों में उलेखनिय कमी खत्रे की सूचना वाले बोड जन सुविधा के पत दर्शक बनेंगे जो तीर्थ यात्रियों एवं परेटकों में सुरक्षित यात्रा के विश्वास को कई गुणा बढ़ाएंगे हजारों युवाओं को रोजकार चीन से सटी भारती सीमा को सुरक्षा और यात्रा के समय में 30 से 40 प्रतिशत कमी चारधाम राजमार्क विकास परियोजना उत्तराखन राज्य की आर्थिक एवं सामाजिक उन्नती तथा पहाडिक शेत्रों के विकास में मील का पथर साबित होगी